Students, I Babita Dewangan welcomes you all in the next video of soft skill feedback in communication. This is the session 2 and uh, in this session we are going to discuss about the feedback. देखो communication in feedback in communication में बेसिकली हमको क्या पढ़ना है कि feedback होता क्या है, सबसे पहले हम ये जान लें, है ना। तो यहाँ पर लिखे है you have read earlier in the feedback is an very essential component of every successful communication. भाई अगर आप feedback नहीं दोगे तो कम्युनिकेशन कैसे पॉसिबल है? Because communication नाम ही क्या है, दो पार्टीज़ के बीच या दो पीपल के बीच का कन्वर्सेशन है, है ना। तभी तो हम कम्युनिकेशन बोलेंगे ना, टू वे कम्युनिकेशन है ये, टू वे कॉम्बिनेशन है, दो लोग रहेंगे, दो पार्टी रहेगी, तभी हम उसको कम्युनिकेशन बोल सकते हैं। अकेले कोई किसी से बात कर सकता है क्या? नहीं, ठीक है। तो दो लोगों का होना कंपलसरी है। तो दो लोगों का होगा तो कम्युनिकेशन कब बोलेंगे? जब मैं आपको कुछ बोलूँगी और आप मेरे को क्या करेंगे, रिप्लाई करेंगे। अब कोई भी फॉर्म में रिप्लाई करें, जितने भी टाइप्स के कम्युनिकेशन पढ़े हैं, पर जब दोनों लोग ही रिप्लाई, मतलब जो दो पार्टी है वो आपस में एक दूसरे के मैसेजेस का, एक दूसरे के क्वेश्चन का या एक दूसरे के व्यूज़ या आइडियाज़ पे कुछ कमेंट करेंगे, थॉट रखेंगे या अपना सजेशन देंगे, तभी वो कम्युनिकेशन कहा जा सकता है, अदरवाइज़ नहीं बोल सकते। तो मीनिंग ऑफ कम्युनिकेशन को पढ़ने से पहले हम लोग सबसे पहले ये जानते हैं कि बेसिकली जो क्या-क्या चीज़ें होती हैं कम्युनिकेशन में, तो हम सबको पता है। सबसे पहला होता है सेंडर या मैसेंजर, जो मैसेज को ट्रांसमिट करते हैं। दूसरा है, ये मैं पढ़ा चुकी हूँ ना, the message और इन्फॉर्मेशन टू बी सेंड, जो हम लोग सेंड करते हैं मैसेज, जैसे मैं भी आपको अपना वीडियो शेयर कर रही हूँ, है ना, या feedback in communication पढ़ा रही हूँ। एनकोडिंग मीन्स किस फॉर्मेट में आप किन सिंटैक्स को फॉलो करते हुए भेज रहे हैं, जैसे हिंदी, इंग्लिश, कौन सा पर्टिकुलर लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, स्ट्रक्चर कैसा है basically, that is encoding. And channel is medium basically, है ना, how we how you are connected with that person और that receiver you can say, है ना, एक दूसरे से वह कैसे कनेक्टेड हैं, ये ये फेस टू फेस कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो एयर होगा मीडियम। अगर आप और किसी टाइप का कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो इंटरनेट या इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस वगैरह कोई भी हो सकता है, या प्रिंटेड फॉर्म में होगा तो पेपर वगैरह होगा, ठीक। डिकोडिंग मीन्स अगर आप जो मैसेज भेज रहे हैं, understanding the meaning from the message received through a certain medium, जो भी चीज़ आप भेज रहे हो उसको प्रॉपरली वो अंडरस्टैंड कर रहे हैं, that is decoding portion, ठीक है। And feedback is very important, intimation about the successful delivery of message. Feedback बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर सामने वाला रिप्लाई करता है, it means it shows that he और she has been received the message correctly.
वो क्या किया है, जो आपका मैसेज है उसको करेक्टली रिसीव कर लिया है। जैसे हम व्हाट्सएप की बात करें, मैं बोली हाय, आप क्या करते हो, उसको सीन करते हो and then you straight reply hello और हाय। तो मैंने समझती हूँ कि क्या मैं जो भेजी उसको करेक्टली जो रिसीवर है वो रिसीव कर लिया है। So this is the way how we this is the way we talk with each other और we communicate with each other basically, है ना। तो feedback is very important component in communication as it's assure that the message had been successfully और कन्वेड सक्सेसफुली, है ना। तो आपका feedback जो है वो आपकी कम्युनिकेशन को बहुत ही इफेक्टिव बनाता है, है ना। ये आपको एक पिक्चर के फॉर्म में भी बताया है कि मैसेज सेंड करता है, मैसेज को रिसीवर रिप्लाई करती है जो भी है रेसिपेंट। इस टाइप से फिर एक दूसरे में क्या होता है, कम्युनिकेशन फिर होता है, ठीक है। Feedback can be of the various form depending upon the type of communication. अब टाइप ऑफ कम्युनिकेशन के हिसाब से feedback की होगा, आप बोलोगे तो मैं भी बोल के रिप्लाई करूँगी, आप मैसेज करोगे तो मैं मैसेज करके रिप्लाई करूँगी, है ना। आ, तो ये अलग अलग फॉर्म में या ये डिपेंड करते हैं, जो आपका रिस्पॉन्स है वो डिपेंड करते हैं कि किस टाइप से आप उसके सामने के साथ बात कर रहे हो। The smile और note can be form of feedback in the interactive in person communication. अब जनरली कैसे feedback होता है, मैं गाड़ी में जा रही हूँ या मैं साइकिल में जा रही हूँ, आप उधर से आ रहे हैं, है ना। सपोज़ आपने मुझे विश कर दिया गुड मॉर्निंग मैम या गुड इवनिंग मैम, जैसे भी है, जैसे आपने कुछ भी बोला मुझे, तो मैं क्या करूँगी, अगर मैं कुछ बोल भी नहीं रही हूँ तो नॉर्मल मैं स्माइल भी दे सकती हूँ, है ना। स्माइल दूँगी, इसका मतलब मैं आपको जानती हूँ या आप मुझे जानते हैं। या कभी-कभी ऐसा होता है कि हम अपने फ्रेंड से मिलके ना ही स्माइल करते हैं ना कुछ नहीं, सीधा हाथ बस बस हिलाते हैं, हाय हेलो करके, बिना कुछ बोले हैंडशेक करेंगे, या फिर ऐसा गाड़ी वगैरह में है तो ऐसे हाथ को ऐसा क्या करेंगे, आ, हिलाते हैं, है ना, हेलो ऐसा करके। वो क्या एक टाइप का वो भी कम्युनिकेशन है, तो ऐसा है, है ना। सिमिलरली अ क्वेश्चन और क्लैरिफिकेशन और the reiteration can also be a type of feedback in person communication, है ना। तो आप क्वेश्चन, जैसे मैं कुछ बता रही हूँ, अगर आप क्वेश्चन करें it means you are getting whatever I was saying, जो मैं बोल रही थी वो आप ले रहे हो, तभी आप क्या कर रहे हो, कुछ क्वेश्चन कर रहे हो या क्वेरी कर रहे हो। जैसे अभी इस मैसेज में अगर आप कुछ नहीं भेज रहे हो, इसका मतलब दो चीज़ हो सकता है, या तो आपको पूरा समझ आए या तो आपको कोई मतलब ही नहीं है मैडम जो पढ़ाए। तो पहला वाला तो पॉसिबिलिटी बहुत कम होते हैं कि मैं जो पढ़ाऊँ वो सब बच्चों को सब चीज़ समझ आ जाए, मुझे तो नहीं लगता। आप सेकंड, आप रिप्लाई करते नहीं हो, इसका मतलब किसी को कुछ समझ में नहीं आता होगा या किसी को मतलब नहीं रहता होगा। Feedback बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए हमेशा टीचर्स बोलते हैं कि आप feedback दो। ज़रूरी नहीं है feedback पॉजिटिव है भाई। अगर मैं बोल रही हूँ कि बेटा आपको समझ आया कि नहीं, तो हाँ बोलना ज़रूरी नहीं। अगर आपको समझ नहीं आ रहा है, जिस पर्टिकुलर जगह पे समझ नहीं आ रहा है, आप उसको बोलो मैम मुझे समझ नहीं आया। या अगर आपको मेरा ही वीडियो समझ नहीं आता ना, तो आप ये भी बोल सकते हो कि मैम आपका वीडियो समझ में नहीं आता, आप बहुत फास्ट बोलते हैं, बहुत स्लो बोलते हैं, या समझा नहीं पाते हैं, या कुछ भी प्रॉब्लम हो आप मुझे पर्सनल मैसेज करके बता सकते हैं।
ताकि भाई मेरा लॉस ना हो, ये तो अलग चीज़ है, आपका कुछ लॉस नहीं होना चाहिए ना। मगर मेरा समझ नहीं आता तो क्या पता मैं आपको और अच्छा वीडियो प्रोवाइड करने की कोशिश करूँ। पर प्लीज़ यार आप लोग ना रिप्लाई करना सीखो, है ना। ये अभी की बात नहीं, ये सब सब्जेक्ट की बात कर रही हूँ। अगर आपको समझ नहीं आता तो अगर आप टीचर्स को ऐसा feedback दो, बाकी का तो नहीं पता भाई, आप मुझे पर्सनली मैसेज कर सकते हैं, है ना। रूडली नहीं, सॉफ्टली अगर आपको प्रॉब्लम है कुछ तो मैम मुझे इस पर्टिकुलर टॉपिक में प्रॉब्लम है, आप किसी मतलब या आपको नहीं बोलना है या नहीं समझना है तो आप किसी और का वीडियो भी देख सकते हैं, पर बस यही है कि आपको समझ में आना चाहिए, आप उस टॉपिक से फेमिलियर रहें, आप उस टॉपिक को समझें, ताकि कल के दिन में आपके पेपर में अगर उस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आता है या कहीं से भी कुछ पूछते हैं तो आप इतने कैपेबल रहो कि उस टॉपिक के बारे में कुछ तो लिख सको, है ना, कुछ रेलेवेंट लिखो या कुछ भी लिखो। अगर आप उसमें लिखोगे तो आपको डेफिनेटली मार्क्स मिलेगा। तो ये है। Thank you note भी एक टाइप का रिप्लाई है, एक्नॉलेजमेंट रिप्लाई है। जैसे आप आ, के पैसा वैसा निकालते हैं एटीएम वगैरह से, आपको क्या मिलता है, रिसिप्ट मिलता है, तो वो भी एक टाइप का रिप्लाई है। ऐसे बहुत सारे रिप्लाई हैं। अगर आप पब्लिकली कन्वर्सेशन करते हो तो आपका हुटिंग जो क्लैपिंग है वो भी एक टाइप का रिप्लाई है। It means that person और मोर देन टू पर्सन, या हम लोग बोल सकते हैं कि पब्लिक जो है आपकी बातों को समझ रहा है या सुन रहा है, तभी तो feedback दे रहे हैं। तो ये feedback बहुत सारे टाइप के हो सकते हैं। अब feedback की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या होनी चाहिए, feedback किस टाइप के feedback को हम लोग इफेक्टिव feedback बोलते हैं। तो the role of feedback is to make the communication effective and successful. Obviously feedback ही क्या करता है, कम्युनिकेशन को सक्सेसफुल और इफेक्टिव बनाता है। Only an effective feedback can do this. क्या क्या कर सकते हैं, उसमें क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए, ध्यान से सुनिएगा कि feedback आपको कैसे देना है किसी को। इंटेंशन, तो जो आपका इंटेंशन है feedback का, वो इंश्योर करो कि आप जो बोल रहे हैं वो सही है कि नहीं, है ना। सक्सेसफुल इंटेंशन होना चाहिए। If the message is not received correctly, feedback negative दो। अगर आपको मैसेज समझ आ गया है या जो बोल रही हूँ समझ आ गया तो feedback पॉजिटिव वे में दो। स्पेसिफिक होना चाहिए, टू द पॉइंट होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आ, मैं पूछ कुछ और रही हूँ आप बता कुछ और रहे हो। तो वैग मतलब असंतुष्ट या ऐसा नहीं देने, अनसेटिस्फैक्ट्री टाइप का feedback नहीं देना है। क्लियर feedback दें, ठीक है, ताकि जो सेंडर है वो भी समझ सके। Fair and non judgmental feedback होना चाहिए। नॉन जजमेंटल feedback मतलब आ, कोई जजमेंटल मैसेज नहीं होना चाहिए, है ना, टू द पॉइंट होना चाहिए। It merely express if the message is received in the right form, है ना। अगर आपको मैसेज सही फॉर्म में समझ आ रहा है तो आप तुरंत ही बता दो। टाइमलेस टाइम टाइमलाइनेस होना चाहिए, मतलब उसमें टाइम कंज्यूमिंग नहीं होना चाहिए। मैं आपको हाई करके आज मैसेज करी, आप मुझे दो दिन बाद रिप्लाई करें तो भाई वो कन्वर्सेशन पॉसिबल होगा क्या नहीं होगा। जो मैं बताना चाह रही हूँ क्या पता वो दो दिन पहले ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो और अब उतना इंपॉर्टेंस नहीं हो, तो आपको ना टाइम ज़्यादा नहीं लगाना चाहिए। तुरंत प्रॉम्प्ट रिप्लाई, मतलब तुरंत आपको कमेंट या तुरंत रिप्लाई करना चाहिए।
ठीक है, अगर आप डिले करोगे ना रिप्लाई देने में तो फिर मज़ा नहीं आता फिर बातचीत करने में। मैं आपको पूछ रही हूँ हेलो बेटा हेलो बेटा, आप इग्नोर करे जा रहे हो तो वो इफेक्टिव कम्युनिकेशन है नहीं, वो इफेक्टिव feedback है नहीं, तो ये टाइप का है। यूज़फुलनेस, यूज़फुल होना चाहिए। Effective feedback is one of the most aims to improve the overall communication. Basically इसका यूज़ क्या होता है, कम्युनिकेशन को इफेक्टिव बनाना, तो ऐसा आप यूज़फुल थोड़ा feedback दें, ठीक, क्लियर होना चाहिए, क्लियरिटी होनी चाहिए feedback में, तो ये सभी है, है ना। आ, ये तो आपको समझ में आ जाएगा। एक बार आप पेज नंबर ट्वेल्व जो है सेक्शन का उसको पढ़ लेंगे, सेशन टू का, ठीक, और फिर आपको सभी चीज़ें समझ आ जाएगी। टाइप्स ऑफ feedback जो है मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करूँगी। अभी तक के लिए सिर्फ इतना ही है। अगर इसमें से कुछ पूछना है या कुछ बताना है तो आप मुझे बता सकते हैं, ठीक है। पूछना है तो भी आप मुझे मैसेज कर सकते हैं पर्सनल में। Okay, bye class.